आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किसी भी गाड़ी पर कोई चालान है या नहीं कैसे चेक किया जाता है और चालान को ओनलाइन कैसे डाउनलोड किया जाता है और ओनलाइन चालान को कैसे पे किया जाता है तो चलिए शुरू करते हैं किसी भी वीकल का चालान चेक करने के लिए या फिर ओनलाइन चालान पे करने के लिए आपको एक ब्राउजर आपन करना है उसमें आपको टाइप करना है e-chalan.pariwehan.gov.in तो आपके सामने ये पेज आ जाएगा यहाँ आप चेक चालान स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने तीन आप्शन आ जाएंगे यह तो आप यहाँ पर अपना driving license नमबर डालेंगे capture फिल करेंगे और get details पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने चालान details आ जाएगी यह फिर आप यहाँ पर अपना vehicle नमबर डालेंगे और यहाँ पर चैसिस नमबर यह फिर engine नमबर डालेंगे जो के RC में लिखा हुआ होता है इसके बाद आप यह capture फिल करेंगे get details पर क्लिक करें यहाँ पर name आजाएगा जिसके नाम भी vehicle है यहाँ पर dl या फिर rc नंबर आजाएगा चाला नंबर आजाएगा चालान किस date को cut हुआ है वो आजाएगा कितने का cut हुआ है वो आजाएगा और चालान pay किया गया है या pending है वो status यहाँ पर आजाएगा अगर आप चालान को print करन दूसरी चीज आती है कि चालान तो आपने चेक कर लिया अगर आप इसको पे करना चाहते हैं तो आपको यहां payment के नीचे एक बटन मिल जाएगा पे का, जैसी कि यहां पर पे बटन नहीं है, आई बटन है तो इसका मतलब यह है कि यह चालान court में भेज दिया गया है इसको आप online pay नहीं कर सकते इसको pay करने के लिए आपको court में जाना होगा यहां पर आप लिखा हुआ देख सकते है कि 24th को यह court में send कर दिया गया है किस court में send किया गया है उसका नाम भी यहां पर लिखा हुआ है चलिए अब यहां पर मैं आपको एक दूसरा चालान दिखाता हूँ जिसको online pay किया जा सकता है यहां पर चालान नमबर डालेंगे capture fill करेंगे और get details पर click करेंगे तो यहां पर देखी यह एक दूसरा चालान है अगर आप pay करना चाहते हैं तो आप यहां pay now पर click करेंगे यहां पर आपको अपना mobile नमबर डाल कर send OTP पर click करना है OTP डालने के बाद आपको submit पर click करना है आपके चालान की पूरी details को यह ले लेगा आपको बस next करना है यहां पर details आजाएगी आपको proceed with net payment पर click करना है payment के आपको काफी सारे options मिल जाएंगे जैसे कि आप यहां पर Yono या SBI की net banking से pay कर सकते हैं किसी दूसरे bank की internet banking से pay कर सकते हैं यह फिर अगर आप चाहें तो NFT या RTGS से भी यहां पर pay कर सकते हैं जैसे कि हमें SBI के इलावा किसी और bank की internet banking से pay करना है तो यहां पर click करेंगे यहां से bank चूज कर लेंगे किस bank से आप payment करना चाहते हैं सभी banks की list आपको यहां पर मिल जाएगी जैसे कि यहां पर हम चूज कर लेते हैं पंजाब, national bank, retail, make payment पर click करेंगे इसके बाद यहां पर आप अपनी internet banking का user id और password डालेंगे बैंक की तरफ से आपके पास OTP आएगा आपको OTP डाल कर submit करेंगे तो आपका payment यहां पर successful हो जाएगा इसके बाद payment slip डाउनलोड करने के लिए आप फिर से जाएंगे e-chalan.perivian.gov.in पर यहां check चालान status पर click करेंगे और यहां पर हम चालान नंबर डालेंगे यहां पर यह capture fill करेंगे तो अब आप यहां पर देखेंगे कि receipt में यह button on हो गया है इसका मतलब यह है कि payment successful हो गया है तो आप यहां इस पर click करेंगे payment receipt को डाउनलोड करने के लिए यह आपकी payment receipt है जिसमें पूरी details रहेगी कि आपने कब कितने रुपे का चालान pay किया है इसको आप save करके रख लीजिए तो इस तरीके से यहां पर आप चालान details देख सकते हैं चालान नंबर के थुरू, vehicle नंबर के थुरू या फिर driving license नंबर के थुरू और यही पर आप चालान को print कर सकते हैं और यही से आप pay कर सकते हैं और यही पर आप receipt डाउनलोड कर सकते हैं So I hope के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए अपने friends के साथ शेयर करिए और अगर आपने मन में कोई confusion है तो आप नीचे comment करके पूर सकते हैं